नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल GOV news पर। दोस्तों, इस वीडियो में आपको देखने को मिलेंगी सभी बड़ी खबरें, मुख्य समाचार, today breaking news के रूप में। तो दोस्तों, आपसे छोटा सा रिक्वेस्ट है, यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद घंटी बटन को जरूर से दबा दें ताकि हम जो भी वीडियो डालें आप तक पहुंचती रहे। तो दोस्तों, आइए जानते हैं आज के मुख्य समाचार। तो दोस्तों, आज की पहली बड़ी खबर है, अमरनाथ यात्रा पर आतंकी हमले की आशंका, राज्य सरकार ने यात्रियों से वापस लौटने के लिए कहा। जी हां दोस्तों, अमरनाथ यात्रा को लेकर के बड़ी खबर आई है। जम्मू कश्मीर सरकार ने अमरनाथ यात्रियों को वापस लौटने के लिए कहा है। अमरनाथ यात्रा पर गए यात्रियों के लिए भारत सरकार की तरफ से एडवाइजरी जारी की है, जिसमें कहा गया है कि श्रद्धालुओं को तुरंत वापस लौटना चाहिए और जहां पर वो है उसकी जगह पर तुरंत वो वापस लौट जाए। पाकिस्तान के सक्रिय आतंकी संगठन की तरफ से अमरनाथ यात्रा पर हमले की आशंका के मद्देनजर भारत सरकार ने यह फैसला लिया है। पहले अमरनाथ यात्रा 15 अगस्त तक होनी थी। आपको बता दें कि पिछले कई 3 दिनों से यह लगातार इनपुट मिल रहा था कि अमरनाथ यात्रा को निशाना बनाया जा सकता है। इसके बाद गृह मंत्रालय की तरफ से एडवाइजरी जारी की गई और जिसमें आपको बता दें कि खराब मौसम के चलते पहले ही अमरनाथ यात्रा को 4 अगस्त के लिए स्थगित किया जा चुका था, लेकिन अब विशेष खुफिया इनपुट के आधार पर जम्मू कश्मीर से अमरनाथ यात्रियों के साथ साथ पर्यटकों को भी वापस लौटने के लिए कहा गया है। लेफ्टिनेंट जनरल KGS Dhillon ने श्रीनगर में बताया है कि अमरनाथ यात्रा के रूट पर स्नाइपर राइफल्स मिलेंगे। ये एक M24 sniper rifle है जो कि एक टेलीस्कोपी के बाद यह बरामद की गई है। सेना की तरफ से यह जानकारी दी गई है कि पाकिस्तान द्वारा अमरनाथ यात्रा को IED धमाके और यात्रियों पर हमले के जरिए निशाना बनाने की कोशिश करने की विशिष्ट सूचना मिलने के बाद तलाशी अभियान चलाया जा रहा है। इसके बाद आतंकियों के ठिकाने से एक पाकिस्तानी लैंडमाइन भी बरामद की गई है जो कि पाकिस्तान आर्मी की है। यह साफ दिखता है कि कश्मीर में आतंकी हमले की कोशिश की जा रही है। जी हां दोस्तों, अगली खबर आपको बता दें कि अयोध्या विवाद मामला, मध्यस्थता कामयाब नहीं, 6 अगस्त से खुली अदालत में होगी सुनवाई। जी हां दोस्तों, अयोध्या मामले पर सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि 6 अगस्त से खुली अदालत में सुनवाई होगी और साथ ही कोर्ट ने कहा है कि मध्यस्थता कमेटी कामयाब नहीं हो पाई है। मंदिर विवाद पर हिंदू और मुस्लिम पक्षों के बीच अहम सहमति बनने के लिए अयोध्या मध्यस्थता पैनल को 31 जुलाई तक समय दिया गया था। मामले की सुनवाई कर रहे संवैधानिक पीठ से वरिष्ठ अधिवक्ता राजीव धवन ने कहा है कि इस मामले से संबंधित हस्तक्षेप और रिट पिटीशन के मामले में निलंबित किया गया है। मामले की सुनवाई करते हुए चीफ जस्टिस रंजन गोगोई ने कहा है कि हम इस मामले पर विभिन्न पहलुओं पर गौर करेंगे, पहले मामले की सुनवाई शुरू होने दीजिए। मामले की सुनवाई के दौर भारतीय जनता पार्टी के नेता सुब्रमण्यम स्वामी भी वहां पर मौजूद थे। सुप्रीम कोर्ट ने इस मामले की सुनवाई करते हुए कहा है कि सभी वकील अपने अपने मामलों से संबंधित दस्तावेज तैयार कर लें, जिन्हें आधार बना करके वे बहस करेंगे, जिससे इस मामले से संबंधित दस्तावेज की रजिस्ट्री पूरी तरह से कराई जा सके। मामले की सुनवाई कर रहे एक अन्य वकील विष्णु ने कहा है कि मध्यस्थता पैनल किसी एक अन्य मुद्दे पर बातचीत करने में असफल रहा है।
इस मामले पर हिंदू पक्ष अपने बहस की तैयारी के लिए 40 दिन का समय लगेगा। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर आपको बता दें कि अर्थव्यवस्था में मंदी पर अलर्ट हुआ पीएमओ, अहम बैठक हुई है, इस फैसलों पर लग सकती है मुहर। जी हां दोस्तों, विदेशी निवेशकों की ओर से जारी बिकवाली के चलते घरेलू शेयर बाजार में आई तेजी से गिरावट के चलते पीएमओ में बड़ी बैठक हुई है। सीएनबीसी आवाज सूत्रों के मुताबिक आपको बता दें कि विदेशी निवेशकों को राहत देने के लिए सरकार सरचार्ज के फैसले पर बड़ा अहम कदम उठा सकता है और साथ ही प्राइवेट लिमिटेड कंपनियों को पब्लिक शेयर होल्डर बढ़ाने के फैसलों से छुटकारा मिल सकता है। अर्थव्यवस्था में बढ़ती चिंता को लेकर के प्रधानमंत्री कार्यालय हरकत में आ गया है। भारत के सिर से दुनिया की पांचवी बड़ी अर्थव्यवस्था का ताज छीन गया है। अर्थव्यवस्था की दृष्टि से भारत सातवें पायदान पर पहुंच गया है। भारतीय अर्थव्यवस्था के साल 2018 में सुस्त रहने की वजह से भारत को अब बड़ा खामियाजा भुगतना पड़ रहा है। विश्व बैंक के आंकड़ों के मुताबिक साल 2018 में ब्रिटेन और फ्रांस की अर्थव्यवस्था में भारत के मुकाबले ज्यादा ग्रोथ रिकॉर्ड की गई है। ब्रिटेन पांचवें स्थान पर पहुंच गया है, जबकि छठे स्थान पर फ्रांस काजीब हो गया है, जिस वजह से भारत पांचवें स्थान से घिसक करके सातवें पायदान पर आ गया है। इस लिस्ट में अमेरिका एक नंबर पर बरकरार है। सूत्रों के मुताबिक आपको बता दें कि प्रधानमंत्री कार्यालय ने वित्त मंत्रालय, नीति आयोग और प्रधानमंत्री आर्थिक सलाहकार परिषद को निर्देश जारी करके देश के अर्थव्यवस्था में मंदी और निवेशकों में निराश के कारण जानने को कहा है। प्रधानमंत्री narendra modi इस मुद्दे पर दूसरी बैठक ले सकते हैं। जब तक कोई ठोस निर्णय नहीं बनती तब तक निवेशकों की चिंता दूर करने के लिए कई मुद्दे पर सहमति बन सकती है। जी हां दोस्तों, अगली खबर आपको बता दें कि इसरो ने चंद्रयान 2 की चौथी बार सफलतापूर्वक कक्ष बदली। जी हां दोस्तों, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो के वैज्ञानिक अपने दूसरी बार मून मिशन चंद्रयान 2 को लगातार पृथ्वी की कक्षा से आगे बढ़ रहे हैं। 22 जुलाई को लॉन्च के बाद इसे पृथ्वी से कम दूरी यानी 170 किलोमीटर और पृथ्वी से ज्यादा दूरी यानी 45,475 किलोमीटर पर स्थापित किया गया है। 2 अगस्त को दोपहर 3:27 पर चंद्रयान 2 की कक्षा में सफलतापूर्वक चौथी बार बदलाव किया गया है। अब इसकी पेरिजी 277 किलोमीटर और एपोजी 89,172 किलोमीटर कर दी गई है। अभी 6 अगस्त तक पृथ्वी के चारों तरफ चंद्रयान 2 के ऑर्बिट को बदला जाएगा। आपको बता दें कि 22 जुलाई को लॉन्च के बाद से ही चांद के दक्षिणी ध्रुव पर पहुंचने के लिए चंद्रयान 2 की 48 दिन की यात्रा शुरू कर चुकी है। लॉन्चिंग के 16:23 बाद चंद्रयान 2 पृथ्वी के करीबन 170 किलोमीटर की ऊंचाई पर GSLV Mark 3 rocket से अलग होकर के पृथ्वी की कक्षा में चला गया था। इसरो वैज्ञानिक ने चंद्रयान 2 के लॉन्च को लेकर के काफी बदलाव किए हैं। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर आपको बता दें कि 11,000 करोड़ से ज्यादा का हो गया था कर्ज का बोझ, इस वजह से दबाव में थे CCD के विजय सिद्धार्थ। जी हां दोस्तों, कॉर्पोरेट मामलों के मंत्रालय और स्टॉक एक्सचेंज में हासिल जानकारी से यह चौंकाने वाला खुलासा हुआ है कि कैफी कॉफी डे के संचालन करने वाले कंपनी और उसके प्रमोटर विजय सिद्धार्थ के ऊपर लगभग 11,000 करोड़ से ज्यादा का बोझ हो गया था। शायद इस वजह से ही सिद्धार्थ बहुत दबाव में थे, जैसा कि उनके लेटर में भी यह संकेत मिलता है।
यह अभी तक रहस्य बना हुआ है कि इतने बड़े कर्ज का कंपनी और उसके प्रमोटर ने कहां इस्तेमाल किया था। पूर्व विदेश मंत्री SM Krishnan के दामाद और कैफी कॉफी डे के मालिक विजय सिद्धार्थ सोमवार शाम से गायब हो गए थे और बाद में बुधवार सुबह उनका शव बेंगलुरु के पास नेत्रावती नदी में मिला था। प्राप्त जानकारी के मुताबिक आपको बता दें कि कैफी डे इंटरप्राइजेस के ऊपर 31 मार्च 2019 तक कुल 6,547 करोड़ रुपए का कर्ज था। इसी वजह से सिद्धार्थ और प्रमोटर समूह के 4 प्राइवेट होल्डर कंपनियों के बारे में हासिल आंकड़ों से यह पता चलता है कि वित्त वर्ष 2018 और 19 के ऊपर करीबन 3,522 करोड़ रुपए का बकाया था। इसके अलावा सिद्धार्थ ने CDLE के दो अन्य निर्देशकों के करीबन 1028 करोड़ रुपए के लोन की पर्सनल गारंटी भी दी थी। CDLE ने 2017 और 18 में सालाना रिपोर्ट के अनुसार यह loan cafe coffee day enterprises को मिला था और कॉफी डे इंटरप्राइजेस के 4 प्रमोटर्स कंपनियों ने कई कर्जदाताओं के पास साल 2014 के बाद से 3,522 करोड़ रुपए के शेयर गिरवी रख करके यह लोन लिया था। लेकिन अभी तक यह साफ नहीं हो पाया है कि प्राइवेट होल्डर कंपनियों का कितना गिरवी शेयर CSDS के लोन में लिया गया है। इस प्रकार सिद्धार्थ और उनकी कंपनियों का कुल 11,097 करोड़ रुपए का कर्ज हो गया था, जिसको संभालना मुश्किल हो गया था। और शायद इस दबाव में ही कैफी कॉफी डे के मालिक सिद्धार्थ ने नदी में कूद जाने जैसा हताशा भरा कदम उठाया। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर में आपको बता दें कि भारत ने ठुकराया कुलभूषण जाधव पर पाकिस्तान का सशर्त काउंसलर एक्सेस। जी हां दोस्तों, पाकिस्तान की जेल में बंद भारतीय नागरिक कुलभूषण जाधव के काउंसलर एक्सेस को भारत ने ठुकरा दिया है। सूत्रों के मुताबिक पाकिस्तान के सशर्त काउंसलर एक्सेस यह दिया है जिस पर से भारत को आपत्ति थी। भारत काउंसलर एक्सेस के लिए किसी भी शर्त को मानने से इनकार कर दिया है। इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस के आदेश के बाद से पाकिस्तान ने कुलभूषण जाधव को काउंसलर एक्सेस देने का वादा किया था। ऐसा माना जा रहा था कि पाकिस्तान की जेल में कैद कुलभूषण जाधव को शुक्रवार काउंसलर एक्सेस मिलेगा, लेकिन पाकिस्तान ने कुलभूषण जाधव को काउंसलर एक्सेस सशर्त देने से मना कर दिया है। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर आपको बता दें कि सदन में डीएमके के सांसद ने मॉब लिंचिंग और आयनन किलिंग को आतंकी घटना घोषित करने की मांग की है। जी हां दोस्तों, द्रमुक सांसद डी रवि कुमार ने भीड़ द्वारा हत्या यानी कि मॉब लिंचिंग और झूठी शान के नाम पर हत्या यानी कि आयनन किलिंग की घटनाओं पर चिंता जताते हुए lok sabha में कहा है कि ऐसी घटनाओं को आतंकीकृत घोषित किया जाना चाहिए। सदन में शून्यकाल के दौरान कुमार ने भीड़ द्वारा हत्या और आयनन किलिंग की घटना को आतंकीकृत घोषित करने की मांग करते हुए कहा है कि ऐसी वारदातों पर रोक लगाने के लिए दोषियों के खिलाफ आतंकवाद निरोधी कानून के तरह कार्रवाई होनी चाहिए। डी रवि कुमार ने दावा किया है कि मॉब लिंचिंग और आयनन किलिंग की घटना दिन प्रतिदिन बढ़ती जा रही है, जो बहुत चिंताजनक है। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर आपको बता दें कि बारिश में खराब अंडर वारंटी कार को फ्री में न बनाए, कंपनी को सीधा करे केस। जी हां दोस्तों, शहर से लेकर के गांव तक भारी बारिश ने तबाही मचा रखा है। सड़कों पर जल जमाव के चलते न सिर्फ लोगों की मुश्किलें का सामना करना पड़ रहा है, बल्कि उनके वाहनों को भी काफी नुकसान झेलना पड़ रहा है।
बारिश के दिनों में वाहनों के इंजन में पानी भर जाता है, जिसके चलते उनमें गड़बड़ी आ जाती है। अगर आपकी भी कार या बाइक में बारिश की वजह से पानी से वो खराब हो चुका है तो आप खुद ना बनवाएं, बल्कि कंपनी को आपकी कार को मुफ्त में रिपेयरिंग करना होगा। हालांकि इसके लिए यह जरूरी की गई है कि अगर आपका कार या बाइक अगर वारंटी में है तो आप ऐसा न करें, कंपनी से यह करवाएं।